नमस्ते जाएंज, आज की वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं watermark bot के बारे में इस bot का इसतेमाल करके आप अपनी किसी भी वीडियो पे watermark सैट कर सकते है permanent watermark जो लास्ट में वी सैट कर सकते हैं और चाहे तो आप उस पूरी वीडियो के अंदर भी उसे सेट कर सकते है। अगर आपको नहीं पता है कि watermark इन क्या होता है तो मैं आपको बता देता हूं आप मेरी वीडियो को फोरी स्क्रिंग पर प्ले करें अप्ले करने के बाद आपको यहाँ पर राइट कॉर्णर पर दिखा इधर होगा नीचे राइट कॉर्णर पर नीचे मेरे चैनल का लोगो तो वो जो है वही मेरा वाटर मार्क है जो मेरी उस पूरी वीडियो में आपको नीचे नजर आएगा तो ऐसी वाटर मार्क आप अपनी किसी भी वीडियो के अंदर सैट कर सकते हैं अपने चैनल को प्रोमोट करने के लिए तो चलिए फिर आपका ज़्यादा समय ना लेते होए हम अपनी इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं और सबसे पहले आपको यह लिंक ओपन करना है जो मैं आपको डिस्क्रिप्शन में देदूंगा वीडियो के तो यह हमारी वीडियो का डिस्क्रिप्शन है इसके अंदर आपको यह रीपो लिंक मिलेगा आपको यह लिंक कॉपी करना है और यह लिंक कोपी करने के पाद आप इसे अपने ब्राउजर के अंदर ऊपन करें और यह लिंक ऊपन हो जाने के बाद आपको यहां पर 15 सेकंड्स का वेट करना होगा 15 सेकंड्स का टाइमर पूजा हो जाने के बाद आपको इस एड को यहां पर क्लोज करना है यह हमारा timer अब यहाँ पर complete होगे मैंने add यहाँ पर close कर दी इसके बाद आपको इस pink पटन के उपर क्लिक करना है जिसके लिखा हुआ है get link और यहाँ पर जो हमारी repo वो open हो जाएगी इसके बाद आपको आपके पास यहाँ पे पहले से एक hiroku पर अगर आपको नहीं पता गिया आप github पर कैसे account create कर सकते हैं तो आप हमारे description में दूभी वीडियो को देख सकते हैं github पर account create करने के बाद आपको इस web page को desktop site के अंदर open करना है desktop site के अंदर open हो जाने के बाद आपको इस video इसे repo को fork पर क्लिक करना है और इस repo को यहाँ पर fork कर लेना है create fork पर क्लिक करेंगे और इसके बाद जो यह repo है वो हमारे account के अंदर fork हो जाएगी इसके बाद आप इस page को normal कर लेए कि इसके बाद आपको क्या करना है आपको यह address यहाँ पर copy link address करना है यह link address copy करने के बाद आपको वापस हमारी वीडियो के description में जाना है और आपको यह link open करना है deploy बटन का मैंने जो भी यूडूर Orle copy गया था मैं इसको भी हापए पेस्ट कर लेता हूं इसके बाद आपको यह यह जो यूरॉर्य यहाँ पर दिखुर है है आपको यह link copy करना है आपको यह एहां पर copy link text करना है याद रखना आप URL copy मत करना आपको link жक्ट करना है इसके बाद आपको यहां पर दिखाई दे रहोगा copied URL आपको यहां पर इस copied URL को इस copied URL की जगह यहां पर पेस्ट कर देना है और इसे सेव कर देना है इसके बाद आप इसे अपने ब्राउजर के अंदर ओपन करें मैं यहां पर आपने ब्राऊजर के इंतर इस लिंक को आप ऊपन करूंगा आपको भी ठीक ऐसे ही करना है अगर आपको नहीं पता कि आप Hieroku पे कैसे अकाउंट क्रियेट कर सकते हैं तो आप हमारे डिस्क्रिप्षन में दिहुयो वीडियो को देख सकते हैं बहुत ही आसान है इसके बाध आपको क्या करना है आपको आपको अपने ठेलिग्राम का ये पे आई आइनडी और है ऑगरॉले को नहीं पता कि आप अपने टेलीग्राम के ये पीजबि आए ये ये कैसे ले सकते हैं तो आप अमकर दिस्रिप्शिंग में भी वीदियो को देख सकते हैं करने और ten याद रखे जाओ अपने यूजर निम एंटर करें तो आपको एड़ बा में यूज नहीं करना है इसके बाद आपको यहाँ पर mongodb database URL एंटर करना है अगर आपको नहीं पता कि आप mongodb database URL कैसे बना सकते हैं तो आप हमारे description में देगी वीडियो को देख सकते हैं इस वीडियो इस इस बाद को create करने के लिए जितनी भी चीज़ों के requirements होगी उन सब वीडियो का link मैं आपको description में sequence में देख लो उसके बाद वो सारी चीज़े बना लेना इसके बाद आपको इस बाट को ऐसे करके deploy करना है ठीक है अब मैं हाँ पर आपना mongodb URL एंटर कर देता हूं यह मेरा mongodb URL है इसके बाद आपको क्या करना है आपको अपने telegram के अंदर एक चैनल क्रिएट करना लॉग चैनल के नाम से मैं एक चैनल क्रिएट कर लेता हूं वाटर मार्क बॉट लॉग चैनल और आपको इस चैनल को प्राइवेट रखना चाहिए तो प्राइवेट सकते हैं को पब्लिक रखना चाहिए तो पब्लिक रख सकते हैं मैं इसे प्राइवेट कर दूँगा इसके बाद क्या करना है आपको अपने इस बॉट को एजन एड आपके चैनल की आइडिया आपको इस चैनल की आइडिया है इसके बाद आपको एहां पर एंटर कर देना है इसके बाद अपको यहां पर इन्टर है प्लड करना है इसके बाद आपको प्रिज्य satisfaction को शीмет रहने देना आप चाहें तो change कर सकते हैं bot के readme को मतलब repo के readme को बढ़कर change कर सकते हैं अब इसके बाद आप कर चाहते हैं अगर आप चाहते हैं कि आप अपने bot को force subscribe use करना चाहते हैं मतलब आपके bot को कोई भी आपके channel को join करें बिना use ना कर पाए तो आप यहाँ पर उस channel की ID यहाँ पर enter कर दें तो मेरा जो channel है यह मेरा channel है ग्रेमेटर स्पॉर्ट आप इसे चाहें तो join कर सकते हैं मैं इसे rosebot को send करूँगा और इसकी ID यहाँ पर fill कर दूँगा इसके बाद आपको यहाँ पर deploy एप के उपर मैं अपने बाट को यहाँ पर अपने अपने चैनल के अंदर भी एजन एड़ में स्टेटर एड़ कर दूँगा आपको भी एजन एड़ में स्टेटर एड़ करना होगा अगर आप पोर सब्सक्राइब यूज कर रहे हैं पोर सब्सक्राइब यूज करना एक ऑप्शनल है आप चाहें तो यूज कर सकते हैं ना चाहें तो ना करें उससे कोई फर्क नी पड़ेगा अब यहाँ पर हम कुछ दिर वेट कर लेते हैं हमारे बाट का successfully deploy होने का तो आप यहाँ पर आप देख सकते हैं कि हमारा जो बाट है वो successfully deploy हो चुका है इसके बाद आपको मैनेज आप पर क्लिक करना है मैनेज आप पर क्लिक करने पाद आपको यहाँ पर second page पर जाना है और आप यहाँ पर देखे कि आपका डाइनो एक्टिव है या नहीं तो अगर यह राइट साइड है इसका मतलब यह है कि आपका डाइनो यहाँ पर एक्टिव है और अगर आपका left side है तो आप इसे ऐसे कर कर रहा है और आप इसे यहाँ पर चेक भी कर सकते मैं से start कमांड दूंगो यहाँ पर स्लेश स्टार्ट तो आप यहाँ पर दे सकते हैं कि हमारा जो बॉर्ट है वह यहाँ पर वर्क कर रहा है हमारे इस बॉर्ट को डिजाइन किया है आब आबर हसन 2005 में आप चाहिए तो उन्हें गिटप पर फॉलो कर सकते हैं उनके उनके और भी ऐसे शांदार प्रोजेक्ट के लिए उनके आप एक चीज का द्यान रखें कि आप इस बॉर्ट के अंदर एक टाइम पर एक ही वीडियो को प्रोसेस कर सकते हैं यह मल्टिपल वीडियो और यहीं प्रोसेस नहीं कर सकता है और आप यहां पर दिख सकते हैं कि हमारी जो डाउलोडिंग है वो स्टार्ट हो चुकी है लगबग हो चुकी है इसके बाद हमारों जो मेसेज है वो अपडेट हो जाएगा कुछ दिर के अंदर हमारी ये डाउLोड हो चुकी है अब इसके अंदर क्या है watermark set हो रहा है तब तक मैं आपको बता देता हूं कि आपको इसके अंदर क्या-क्या features मिलते हैं आपको यहाँ पर broadcast message मिलता है broadcast command से क्या हो सकता है कि आप आपने bot से as a message broadcast कर सकते हैं ब्रोडगास्ट इस बॉट के सारी users के पास जाएगा जो भी यूजर इस बॉट को इस्तमाल करते हैं आप इसे as a promotion यूज कर सकते हैं ठीक है और आपको कहा कर सकते हैं आप यहाँ पर status command इतनी वह start पूरी हो चुकी है और हमारा जो बॉट आप वीडियो को अपलोड करेगा अब कैंसल क्या आप किसी भी टास्क को जो चल रहा है उसे इसे cancel कर सकते हैं और आप जो भी आपकी settings आपने set की हुई है उन्हें cancel कर सकते हैं अब देखिए हमारे जो वीडियो थी वह यहाँ पर processing जो थी वह पूरी हो चुकी है हमारी वीडियो processing यहाँ पर पूरी हो चुकी है अब मैं आपको एक और चीज दिखा देता हूँ यह हमारे बॉट का log channel था इसके अंदर हमें सारे messages आज सुके हैं जैसे ही मैंने अपने बॉट को start करा तो यहाँ पर मिरको message आ गया कि एक new user ने आपको आपके बॉट को start किया आप यहाँ पर उसकी ID का link भी मिल गया ठीक है उसके बाद उसने जो वीडियो से अंड करी मिरको वीडियो भी मिल गई इसके बाद हमारे बॉट ने जो process करी वीडियो हमें वह वीडियो भी हाँ पर मिल चुकी है इसके बाद आप चाहें तो यूजर को बैन भी कर सकते बस यूजर को इस बैन यूजर को बैन कर देगा इसके बाद जो वह यूजर होगा वह आपके बॉट को यूज नहीं कर पाएगा ठीक है अब अब हमारी रह गई settings आप इस settings कमान को यहां पर run करें इसके बाद आप यहां पर select कर सकते हैं कि आपको watermark का size कितना रखना है तो अब हमारा जो watermark का size है वो 7 है आप चाहें तो इस size को increase कर सकते हैं इंक्रीज कैसे करना है आप यहां पर select कर सकते हैं 5, 7, 10, 15, 20, 25, 30, 35, 40, 45 आप इसके अंदर कोई भी select कर सकते हैं मैं हाँ पर 45 एक बार कर देता हूं select और यह हमारा जो watermark का size है वो 45 यहां पर select हो चुका है इसके बाद आप यहां पर watermark position select कर सकते हैं तो अभी हमारी जो watermark की position है वो टॉप left है आप चाहें तो इस watermark की position को change कर सकते हैं set top left, top right, bottom left और bottom right ठीक है तो अभी मैंने इसका size बड़ा कर दिया है मैं अब एक और इसे वीडियो हमारी जो log channel के अंदर settings भी change हो चुकी है इस user के लिए और यह जो settings है वो हर user के लिए अलग-अलग हो सकती है ठीक है तो और users भी आपके bot को use कर सकते हैं मैं इस वीडियो को दुबारा processing कर लेता हूं आप मैं इस bot को again run करूंगा ताकि जो हमारा बॉट है वो इस video को 45% watermark size के साथ upload करे अभी जो हमारी थी उसके लिए सिर्व 7% था देखें आपको यहां पर देख सकते हैं कि टॉप राइट कॉर्णर पर आपको यहां पर जो मारा watermark था वह 7% में आपको नजर आ रहा होगा आप यहां पर कोई भी इमेज इसे सलेक्ट कर सकते हैं कोई में कोई भी इमेज आप क्या था यहां पर मैंने पहले तो 7% बाइड वर्क करता है अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं कर रहा है तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें हमारी इस वीडियो को लाइक करना ना भूले तो देखो हमारे जो वीडियो थी वहां पर प्रोसेसिंग पूरी हो चुकी है और आप यहां प बहुत शुक्री हमारे चैनल को लाइक करें शेयर करें और सब्सक्राइब करना न भूलें अगर आपको इस बॉट को डिपलॉय करने में कोई भी प्रॉब्लम या इशू आता है तो आप हमारी सपोर्ट गुरूप के हमें कॉंटेक्ट कर सकते हैं सब हमारी सपोर्ट गुरू आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा और आप चाहें तो मुझे इंस्टाग्राम पर फॉलो भी कर सकते हैं